Hello friends, welcome back to career setting. मैं हूं Kabir Bhupeshraj फिर से आपके साथ, और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप 15 BA के कॉलेजेस के बारे में। राइट, 2021 में टॉप 15 BA colleges कौन सी है जहां पे एडमिशन लिए जा सकते हैं। अगर आपने लिए नहीं है अभी तक, अगर लेना प्रोसेस चल रही है तो उसके बारे में हम बात करेंगे। उससे पहले मैं दोस्तों आपको बता दूं कि एक लंबी सीरीज़ बहुत सारे वीडियोज़ की मैं लेके आ रहा हूं और एक छोटा सा नोटिफिकेशन है आप सभी लोगों के लिए। मैंने जैसे कि कहा था पिछले कुछ वीडियो में कि मैं Instagram पर आपके सवालों का जवाब दूंगा, लेकिन हो यूँ रहा है कि आपके बहुत सारे सवाल आ रहे हैं और इतने सारे सवालों का जवाब देना वहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था। तो हमने क्या किया है, अभी सोचा है कि हर अल्टरनेट डे, एक दो दिन में हम लोग हर आ, शाम को रात साढ़े नौ बजे हम लोग लाइव जाते हैं, जहाँ पे आप इसी चैनल पे हमको लाइव देख सकते हो और फिर वहाँ पे आपके सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा। यूजुअली लाइव एक घंटे से डेढ़ घंटे का होता है, तो आप साढ़े नौ बजे के आसपास का टाइम निकाल के रखिएगा। अल्टरनेट डे हम लोग लाइव जाएंगे। यूजुअली होता है कि मैं मॉर्निंग में भी नोटिफिकेशन दे दूंगा, लेकिन कभी-कभी नहीं दे पाता हूँ, तो प्लीज़ आप वीडियो में बने रहिएगा ताकि मैं आपको पता, आप लाइव उस टाइम पे एक बार चेक कीजिएगा, नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा। सब्सक्राइब करके वो जो बेल आइकन है ना वो दबा दीजिए ताकि उससे आपको प्रॉपर आइडिया मिल जाए। आ, और दूसरी बात ये थी कि कुछ टाइम से आपने देखा होगा रेगुलर इतने वीडियोस नहीं आए थे because थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी मेरी, उस वजह से भी मैं रेगुलर वीडियो नहीं डाल पा रहा था। बट अभी ठीक है, I am good and healthy. So अभी इसके बाद हम प्रॉपर सारे वीडियोस वन बाय वन सारे लेके जाएंगे। आप लोगों के लिए लेके आया हूँ इस वीडियो में टॉप 15 BA के कॉलेजेस। इसके साथ हम लोग वही B com B S C भी बात करेंगे अगले वीडियोस में, और फिर करियर ऑप्शंस के बारे में बात करेंगे और बहुत सारे MBA related भी सीरीज़ हमारी वीडियो इन मेकिंग चल रही है। ठीक है, तो चलते हैं दोस्तों माइंड मैप पे, जहां पे मैं आपको शेयर करूंगा the list of top 15 BA colleges in India. ठीक है, ये आप देख रहे हो 15 की लिस्ट है। हम लोग वन बाय वन सारी पे जाएंगे और बात करेंगे कि कौन से कॉलेजेस है जो टॉप 15 की रैंक 2021 में कर रहे हैं। अब मैं आपको बता दूं, पहली बात तो आप बोलोगे कि सर ज़रूरी है क्या टॉप में से ही लेना। मुझे लगता है कि यार जो अगर आप टॉप इंस्टीट्यूशन में से पढ़ते हो तो उसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा होता है। वहाँ का जो इन्वायरमेंट है, वहाँ का जो क्राउड होता है, वहाँ के जो प्रोफेसर होते हैं, एन्यूमल एन्यूमनाइज होते हैं, प्लेसमेंट्स होते हैं, तो ये सारे ना आपकी पर्सनालिटी को शेप अप करने में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं। ये आपको आपके कंफर्ट जोन से बाहर निकालते हैं, आपको ज़बरदस्ती कुछ ऐसी चीज़ों में करवाते हैं जो आपको एक्चुअली करनी चाहिए। तो इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा ओवरऑल आपके पर्सनालिटी डेवलपमेंट में होता है। इसलिए मुझे मेरा ऐसा मानना है कि यार हाँ, कि आपको अगर आ, कोई एजुकेशन लेना है तो कोशिश कीजिए कि टॉप इंस्टीट्यूट से कीजिए वो, ताकि आपको उस तरह का क्राउड मिले, एक्सपोजर मिले, बहुत टाइम क्या होता है इंडिया में, हमारे यहाँ पे तो एक तो एकेडमिक लेवल का एक्सपोजर बहुत कम मिलता है, जो कि डायरेक्टली मार्केट में जो चल रहा है उसका एक्सपोजर आपको एकेडमिक ईयर्स में बहुत कम मिलता है। बट यहाँ अगर आप टॉप इंस्टीट्यूशन से करते हो तो ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। तो वन बाय वन चलेंगे, इसके बहुत सारे डिसएडवांटेजेस है, मैं धीरे धीरे आपको बताऊंगा, बट वन बाय वन चलेंगे हम लोग। टॉप 15 कॉलेजेस के बारे में बात करेंगे, जिसमें मैं जो फाइव जो फिफ्टीन से इलेवन तक जो है उनके बारे में नॉर्मल आपको बताऊंगा, बट टेन से लेके फर्स्ट तक उनकी क्या खासियत है, क्या क्या कोर्सेज ऑफर किए जाते हैं, वो सारे आपको बताऊंगा। तो टॉप 15 पे है दोस्तों कॉलेज जो है Symbiosis society college Pune, BA के लेवल का ये कॉलेज है। सिम्बायोसिस काफ़ी, अगर आपको पता होगा, आप महाराष्ट्र से अगर हो या बाहर से भी, तो एमबीए के रिलेटेड भी अगर आपने इंफॉर्मेशन ली होगी तो आपको पता होगा सिम्बायोसिस काफ़ी पुराना, काफ़ी अच्छा, काफ़ी तगड़ा कॉलेज माना जाता है। तो उन्हीं का ये बीए लेवल का कॉलेज है जो कि आपको मिलेगा पुणे में। बहुत अच्छी यहाँ की फैकल्टी अच्छी है, बहुत सारे क्राउड बहुत अच्छा है, थोड़ा महंगा है लेकिन या this is a good college कि जहाँ से आप कर सकते हो, ठीक है। फोर्टीन नंबर पे आता है स्टेला मारिस कॉलेज चेन्नई। चेन्नई का कॉलेज है ये, आ, ये कैथलिक कॉलेज है जहाँ पे भी आप कर सकते हो, बहुत अच्छा माना जाता है। फोर्टीन नंबर की रैंक पे है इस बार ये बीए के कोर्सेज के बारे में। थर्टीन नंबर पे आता है प्रेसिडेंसी कॉलेज कोलकाता। ये बहुत पुराना, मतलब आज़ादी के टाइम से भी पुराना ये कॉलेज है और बहुत बड़ा रोल रहा है। यहाँ यहाँ से बहुत अच्छे अच्छे लीडर निकले हैं, यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे लोग जो हमारे फ्रीडम फाइटर थे उन्होंने यहाँ पे पढ़ाया भी है, यहाँ से निकले भी है। तो इसका बहुत ज़्यादा रोल होगा आपको, अगर आपको यहाँ से करना है तो बहुत बड़ा रोल हो सकता है इस कॉलेज का आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी ग्रोथ में, आपका ओवरऑल जो आपका जो माइंडसेट जो क्लियर होगा वो यहाँ से बन सकता है। तो मुझे लगता है कि ये भी एक अच्छा कॉलेज है। टॉप थर्टीन के आता है। टॉप ट्वेल्व पे ये कभी मेरा काफ़ी अच्छा कॉलेज है सेंट जेवियर कॉलेज कोलकाता का। अब मैं इसके बारे में क्या बताऊँ, बहुत बहुत पॉपुलर कॉलेज है और एक टाइम तो ऐसा था जब सेंट जेवियर, अब मैं ये बता दूं मुंबई का नहीं है ये, कोलकाता का कॉलेज मैं बता रहा हूँ। मुंबई में भी ऐसा सेम कॉलेज है, बट मैं अभी जो बात कर रहा हूँ वो है कोलकाता के सेंट जेवियर कॉलेज की। काफ़ी पॉपुलर कॉलेज है और एक टाइम पे इसका भी बहुत बड़ा हाथ रहा है इंडिया के ओवरऑल डेवलपमेंट में। ये जो है वो कैथलिक कॉलेज है, ज़्यादातर कैथलिक रिलेटेड यहाँ पे एक्टिविटीज़ भी आपको देखने मिलेगी, लेकिन yes it's very popular college और बहुत अच्छा है। ट्वेल्थ नंबर पे रैंक कर रहा है। इलेवेंथ नंबर पे जो है इस बार वो है कभी मेरा जो ड्रीम कॉलेज हुआ करता था वो है फर्ग्यूसन कॉलेज पुणे। आपको अगर पता होगा टिळक जी जो है, बाल गंगाधर टिळक, आगरकर, ये इस तरह के जो बड़े बड़े फ्रीडम फाइटर रहे हैं उनका भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। वो यहाँ पे पढ़े हैं, यहाँ पे पढ़ाए हैं, फर्ग्यूसन कॉलेज के कैंपस में उनका बहुत बड़ा, जब हमारे आज़ादी की मूवमेंट चल रही थी तब बहुत बड़ा रोल रहा है। तो ओवरऑल मुझे ऐसा लगता है कि यार ये कॉलेज इस बार थोड़ा सा स्लिप वगैरह हुआ है, बट फिर भी टॉप 11 की रैंक में आना कोई छोटी बात नहीं होती है। तो this is at the 11 number. अगर आप महाराष्ट्र से हो तो या फर्ग्यूसन कॉलेज भी वन ऑफ योर चॉइस। थोड़ा मुश्किल होता है यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए, लेकिन एक बार मिल जाए तो फिर बस टेंशन नहीं है, क्योंकि जो क्राउड यहाँ पे आपको मिलेगा, जो इसकी लेगेसी रही है वो बहुत बहुत तगड़ी है। तो दोस्तों ये थे टॉप 15 टू टॉप 11। अभी हम जाएंगे टॉप 10 टू टॉप 1। अब इसमें जो है मैं आपको थोड़ा और ये कौन सी यूनिवर्सिटी से अफिलिएट है, किस साल इस्टेब्लिश हुआ था, वो भी थोड़ा सा बताऊंगा। तो दोस्तों नंबर 10 पे कॉलेज आता है, ये है मद्रास का बहुत फेमस कॉलेज है। मैं थोड़ा सस्पेंस बना के रखता हूँ, बट थोड़ा सा माइनॉरिटी कॉलेज है। और ये जो कॉलेज था वो 1837 में बना है। तो सोचिए आप 1837 में कितना पुराना कॉलेज होगा, ठीक है। और इसको जो बनाने वाले थे वो थे चर्च ऑफ स्कॉटलैंड। अगर आप में से कोई गेस कर रहा होगा तो प्लीज़ कमेंट में बताइए कौन से कॉलेज की कॉलेज की बात कर रहा हूँ मैं। आर्ट्स के लिए तो बहुत बहुत पॉपुलर कॉलेज है। चर्च ऑफ स्कॉटलैंड ने बनाया था, जो कि एशिया का एशिया का ओल्डेस्ट कॉलेज है, ठीक है। जो 1837 में ये बना है, सोच लीजिए, तो एशिया का ओल्डेस्ट कॉलेज है and it is regarded as one of the India's most prominent colleges, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो कॉलेज है कौन सा है। और मैं जिस कॉलेज की बात कर रहा था अभी तक वो है मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज, जो कि आपको मिलेगा चेन्नई में। यस, ये जो कॉलेज है टाइप माइनॉरिटी ऑटोनोमस कॉलेज है। यूजीसी ने इसको ए ग्रेड दिया है और ये इस्टेब्लिश हुआ था जैसे कि मैंने आपको बताया 1837 में। यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास के अंडर ही अफिलिएटेड है, मतलब अगर आप यहाँ से करते हो कॉलेज तो यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास की तरफ से डिग्री मिलेगी। और जो कोर्सेज यहाँ पे ऑफर किए जा रहे हैं उसके बारे में मैं आपको बता दूँ, जो कि आपको पता है बहुत फेमस कॉलेज है। तो इसमें जो कोर्सेज आपको ऑफर किए जाएंगे मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज में वो है economic, in ancient Indian culture मिल जाएगा आपको, English, Tamil, Hindi, history, philosophy, psychology, Sanskrit and journalism. तो इतने सारे कोर्सेज यहाँ पे ऑफर किए जा रहे हैं। टॉप 10 का जो कॉलेज था हमारा मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज यहाँ पे। अब बात करेंगे हम अगले कॉलेज की जो कि है नंबर 9 पे। थोड़ा सा सस्पेंस में आपको बना के रखता हूँ। मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे कॉलेज की जो 1917 में बना है, दिल्ली का बहुत पॉपुलर कॉलेज ये एक रहा है। और हाँ, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंडर ही ये आता है। यूजीसी ने भी इसको बहुत अच्छी रैंक दी है। और ये कॉलेज सबसे ज़्यादा तो फेमस है वो है इसके स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम के लिए। स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम मतलब क्या होता है कि आपके जो यहाँ के स्टूडेंट है आप उनको अब्रॉड भेजते हो पढ़ने के लिए, वहाँ के स्टूडेंट आपके यहाँ आते हैं पढ़ने के लिए। तो कल्चरल एक्सचेंज एक्सचेंज करने के लिए या एक्सपोजर बढ़ाने के लिए तो यहाँ के स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा बड़ा मौका मिलता है कि वो बाहर अब्रॉड जाके पढ़े। कॉलेज यूनिवर्सिटी उसका सब कुछ करता है, कॉलेज करता है, और वहाँ के बच्चे यहाँ पे आके पढ़ते हैं, ठीक है। तो एक्सचेंज ऐसा प्रोग्राम होता है, 1 सेमेस्टर 2 सेमेस्टर का होता है। पर्सनली ये मैंने बहुत अच्छे से एक्सपीरियंस किया था जब मैं यूनिवर्सिटी ऑफ पुणे में था, तो या वहाँ पे भी ये चीज़ होती थी, तो इसीलिए मुझे इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा लगता है।
तो इसीलिए यहाँ पे आपको बहुत अच्छा एक्सपोजर मिलेगा। जिस कॉलेज की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम जानते हैं रामजस कॉलेज दिल्ली, इसकी मैं बात कर रहा था। और ये जो कॉलेज है वो 1917 में फाउंड हुआ है। राय केदारनाथ ने इनका, अ, इनको फाउंड किया था। और यहाँ की मैं आपको बात बता दूँ, इंटरनेशनल लैंग्वेज जो कोर्सेस है वो बहुत ज़्यादा, सर्टिफिकेट कोर्सेज वगैरह भी बहुत ज़्यादा यहाँ के पॉपुलर है, ठीक है। दिल्ली में है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंडर आता है, गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है। और यहाँ जो आपको कोर्सेस मिलेंगे वो है economics, ancient Indian culture, English, Hindi, history, philosophy, psychology, Sanskrit and journalism, ठीक है। अब हम जाएंगे नंबर एट कॉलेज में। थोड़ा सा मैं सस्पेंस बना के रखूँगा। ये जो कॉलेज था काफ़ी पॉपुलर 1819 में बना, अ, 1899 में बना है, मतलब 1899 में ये कॉलेज बना है। और इसको जो बनाया था वो थे कृष्ण दास जी गुरवाले, ठीक है। अगर आप दिल्ली से हो तो आपको आइडिया आ रहा होगा मैं किस कॉलेज की बात कर रहा हूँ। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंडर आता है, गवर्नमेंट कॉलेज है और काफ़ी पुराना कॉलेज है। नाम है इसका Hindu college in Delhi, yes, Hindu college in Delhi, ठीक है। और, अ, आपको बता दूं मैं, ये बहुत, मतलब कुछ, अ, फील्ड की स्टडीज़ में ये बहुत बड़ा हॉलमार्क रहा है। इसका इंडियन इंडिपेंडेंस के टाइम पे भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। ए प्लस ग्रेड है इस कॉलेज को। यहाँ पे जो कोर्सेज ऑफर किए जा रहे हैं वो है economic, ancient Indian culture, English, Hindi, history, philosophy, psychology, Sanskrit, journalism, इस तरह के जो भी बी ए रिलेटेड कोर्सेज है वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो अभी ये कॉलेज था और अगले कॉलेज की बात कर रहे हैं हम लोग, वो है, अच्छा, इसका जो लेडी, लेडी कॉलेज है वो काफ़ी फेमस है। अगर आप दिल्ली से हो तो समझ रहे होगे मैं किस, किसकी बात कर रहा हूँ। नाम से आपको लग सकता है कि ये कॉलेज आर्ट्स के लिए नहीं है, बट ये आर्ट्स के लिए है। चलो सस्पेंस हम ख़त्म करते हैं, बताते हैं आप। नंबर सेवन की लिस्ट पे है Shri Ram college of commerce Delhi. Yes, Shri Ram college of commerce Delhi. और ये जो कॉलेज है अप्रैल फर्स्ट 1926 को इस्टेब्लिश हुआ था। मतलब आप सोचिए कितना पुराना कॉलेज है। और इनको जो बनाया था, इस कॉलेज को जो इस्टेब्लिश किया था वो थे लाला श्री राम, और उन्होंने ये कॉलेज बनाया था। नाम को देख के लग रहा होगा आपको कि कॉमर्स कॉलेज है, यहाँ पे आर्ट्स रिलेटेड सब्जेक्ट है या नहीं, बट या यहाँ पे मिल जाएंगे। और इकोनॉमिक्स के लिए स्पेशली अगर आपको इकोनॉमिक्स करना है तो उसके लिए बहुत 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 ज़्यादा पॉपुलर कॉलेज है ये ऑल ओवर इंडिया में, ठीक है। One of the most prestigious college for the economics and of course commerce related studies, ठीक है। अब मैं अगर आपको बता दूं कि ये प्राइवेट कॉलेज है एडेड, और इसको यूजीसी का ए प्लस ग्रेड मिला है, 1926 में बना है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंडर आता है। जो कोर्सेज यहाँ पे प्रोवाइड होते हैं वही इकोनॉमिक्स है, ancient Indian culture, history, Hindi, philosophy, psychology, Sanskrit and journalism, मतलब मोस्ट ऑफ द जो कोर्सेज है वो आर्ट्स के रिलेटेड कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अब इसके बाद हम अगले कोर्सेज की बात कर रहे हैं, अगले कॉलेज की बात करें जो कि नंबर सिक्स पे है hansraj college दिल्ली। यस, एक बात है, दिल्ली इसमें बहुत आर्ट्स के कॉलेजेस में जो मोस्ट पॉपुलर कॉलेजेस है उसमें दिल्ली काफ़ी आगे है, रैंक करता है ऊपर, क्योंकि यहाँ जो इन्वायरमेंट मिलता है आपको पता होगा।
सोशियो कल्चरल पॉलिटिकल हब रहा है, इसलिए दिल्ली को थोड़ा सा एडवांटेज यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। Uh, या moving on the next position, अभी है hansraj college, best art college in India माना जाता है ये, और ये कॉलेज जो बना था 26 जुलाई 1948 में, 1948 में, in in remembrance of Mahatma Hansraj ji. तो महात्मा हंसराज जी है, उनकी यादों में ये कॉलेज को बनाया गया था। और आपको बता दूं ये यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंडर आता है, डीएवी जो है वो इसकी मैनेजिंग कमेटी है और इसका बहुत इंटेलेक्चुअल जो, अ, ये है क्राउड है वहाँ का, वो भी बहुत पॉपुलर है। गवर्नमेंट का कॉलेज है, यूजीसी ने इसको ए प्लस ग्रेड दिया है। 1948 में इस्टेब्लिश हुआ, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंडर आता है। और यहाँ भी कोर्सेज जो है बीए के वो सिमिलर है, इकोनॉमिक, एंशिएंट इंडियन कल्चर वगैरह, तो जो आपको बाकी के कॉलेजेस में देखने मिलेंगे। टॉप 6 की ये रैंक पे आता है 2021 की लिस्ट में। अब बात करेंगे नंबर 5 पे है miranda house. Yes, miranda house बहुत पॉपुलर कॉलेज है, दिल्ली के आसपास से अगर आप हो या दिल्ली के नेबरिंग एरिया से भी हो तो आपको पता होगा इस कॉलेज की इम्पोर्टेंस। तो सर मॉरिस गेवर ने ये जो वाइस चांसलर थे उस टाइम पे यूनिवर्सिटी के, उन्होंने इसको इस्टेब्लिश किया था 7 मार्च 1948 को। यूनिवर्सिटी के जो दिल्ली यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के जो टॉप कॉलेजेस है उसमें से ये एक आता है और it is one of the most top institute in Delhi ऐसा इसको माना जाता है। हायर एजुकेशन के लिए काफ़ी पॉपुलर है। ह्यूमैनिटीज़ का जो यहाँ पे ओवरऑल कल्चर भी है वो भी काफ़ी पॉपुलर माना जाता है। और आपको बता दूं मैं यहाँ पे सिर्फ आर्ट्स नहीं पीएचडी लेवल तक के भी आपको कोर्सेज यहाँ पे मिल जाएंगे। गवर्नमेंट कॉलेज है, ए, ए प्लस नैक ने इसको अक्रीडिएट किया है। नैक का जो रोल होता है बहुत ज़्यादा होता है, तो इसका जो ग्रेडिंग सिस्टम है उसके थ्रू इसको ए प्लस मिला था। 1948 में इस्टेब्लिश हुआ है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंडर आता है। और वही सारे कोर्सेज जो आपको बाकी जगह दिखने मिलेंगे वो सारे कोर्सेज यहाँ पे इकोनॉमिक्स से लेके जर्नलिज्म तक। अब बात करते हैं हम नंबर 4 की, जो कि है सेंट जेवियर कॉलेज मुंबई। पता नहीं कितने लोगों का ये सपना रहा होगा बहुत टाइम। सेंट जेवियर कॉलेज बहुत आपने फिल्मों में इसको देखा होगा, बहुत सारे मूवीज़ में, फिल्मों में इस कॉलेज को दिखाया जाता है। कॉलेज ओवरऑल अगर मैं इसकी बताऊँ तो कभी-कभी uh, मतलब मेरे जो टॉप ड्रीम कॉलेजेस थे, एक तो था फर्ग्यूसन और दूसरा था सेंट जेवियर, तो ये उसमें से एक आता है। तो या बहुत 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 तगड़ा और अच्छा कॉलेज है अगर जो महाराष्ट्र से या इधर जो आते हैं। अभी तक हम लिस्ट में देख रहे थे दिल्ली डोमिनेट करता है, लेकिन ये कॉलेज है जो महाराष्ट्र से, मुंबई से है और डोमिनेट करता है। क्रिश्चियन कॉलेज है, थोड़ा सा कैथलिक आपको यहाँ पे इन्वायरमेंट देखने मिलेगा, बट इसका बहुत ज़्यादा तगड़ा यहाँ पे रोल है, बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं, इन्वायरमेंट भी बहुत अच्छा है। सो ओवरऑल इस कॉलेज के बारे में मैं जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम होगी, राइट। तो या ये कॉलेज होगा टॉप 4 की लिस्ट में। टॉप 3 की लिस्ट में है क्राइस्ट यूनिवर्सिटी बैंगलोर। अब इसके बारे में आपको बता दूं, 1969 में जुलाई 15 को ये इस्टेब्लिश हुआ था। क्राइस्ट यूनिवर्सिटी जो है एक क्राइस्ट यूनिवर्सिटी जो है, इसका मैं आपको बता दूं, ये जो फाउंड हुआ था इसका एक पर्पज़ ये था कि जो क्रिश्चियन जो बच्चे होते हैं, कैथलिक जो बच्चे होते हैं, तो उनको उस तरह का माहौल मिले पढ़ने के लिए जहाँ पे वो कंफर्टेबल फील करे और एकदम वर्ल्ड क्लास उनको एजुकेशन मिले। तो उस पर्पज़ से इस्टेब्लिश हुआ था। लेकिन आप अगर किसी भी यहाँ से हो, एक कोटा होता है उसके बाद, लेकिन आप भी अप्लाई कर सकते हो। माइनॉरिटी ऑटोनोमस कॉलेज है, मतलब यूनिवर्सिटी किसी के अंदर ज़्यादा नहीं है, इसका खुद का एक ऑटोनोमस आपको सर्टिफिकेट या डिग्री मिलती है। यूजीसी ने इसको ए ग्रेड दिया है, 1969 में ये बना है और अफिलिएशन जो था वो है क्राइस्ट यूनिवर्सिटी बैंगलोर से, तो मतलब खुद का ही इनका यूनिवर्सिटी है। और कोर्सेज जो आपको देखोगे economics, English, Hindi, history, philosophy, psychology, journalism वगैरह इस तरह के जो नॉर्मल कोर्सेज है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो या काफ़ी पॉपुलर है, आपको पता होगा बैंगलोर का एक कॉलेज है, तो कर्नाटका वाले आ, में भी एक ये टॉप का आ रहा है। उसके बाद अब मैं आपको बता दूं बाय the way, जो अभी मोस्टली जो कॉलेजेस लगता है दिल्ली से, लेकिन अब हम लोग साउथ की तरफ बढ़ रहे हैं। साउथ के कुछ कॉलेज बहुत प्रोमिनेंट है, साउथ और सेंट्रल इंडिया के, जैसे मुंबई हो गया, अब बैंगलोर, और अब सेकेंड नंबर के लेवल पे है लॉयला कॉलेज चेन्नई। या फिर से चेन्नई सामने आते हुए दिखाई दे रहा है। और चेन्नई का ये जो लॉयला कॉलेज है काफ़ी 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 फेमस है। कैथलिक क्रिश्चियन कॉलेज है, फिर से माइनॉरिटी, ये जून 15 1925 को इस्टेब्लिश हुआ था, तो आप सोच सकते हो कितना पुराना कॉलेज होगा। सोसाइटी ऑफ जीसस जो है वो इसके मेन होल्डर है, मतलब जो सब काम काज देखते हैं। और इसमें आपको मैं बता दूं ये यूजीसी का ए ग्रेड प्राप्त कॉलेज है, यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास के अंडर आता है। इकोनॉमिक, इंग्लिश, फ्रेंच भी आपको मिलेगी यहाँ पे, history, sociology, Tamil, philosophy, social work, इस तरह के डिफरेंट आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे कोर्सेज के बारे में। और अब फाइनल कॉलेज, और आप में से कितने लोगों ने, मुझे पता नहीं इसको अगर गेस किया होगा, अगर गेस किया तो प्लीज़ बता दीजिएगा कौन सा कॉलेज हो सकता है बीए का जो कि टॉप पे होगा इस साल, और वो है lady shri ram college दिल्ली। या ये जो आपने हमने देखा था पहले श्री राम कॉलेज, उसी का lady shri ram college version ही है। जुलाई अठारह उन्नीस सौ छप्पन को ये बना था। लाला श्री राम ने, ने अपनी जो वाइफ थी फूलन देवी, उनके नाम से lady shri ram college ये बनाया था। और वुमेन, ये थोड़ा महिलाओं के लिए कॉलेज है और self content constitute college for the university of Delhi, ठीक है। इसका मैं बता दूं, मतलब इसकी जितनी तारीफ़ की जाए फिर से वो कम है। प्राइवेट ऑटोनोमस कॉलेज है, यूजीसी ने इसको ए ग्रेड दिया है। और यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो economic, English, Hindi, history, philosophy, psychology, Sanskrit, journalism तरह के बहुत सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर आता है और टॉप कॉलेज की लिस्ट में ही आता है। तो अगर आप अगर महिला है और कोशिश कीजिए कि लेडी श्री राम में आपका हो जाए। अब मैं आपको बता देता हूँ सच में क्या एडवांटेजेस होते हैं टॉप इंस्टीट्यूट से पढ़ने की। तो ये हमारे टॉप 15 थे, या बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं। जो दोस्तों यहाँ का जो आपका फ्रेंड सर्कल बनेगा, यहाँ का जो आपको माहौल मिलेगा, यहाँ पे जो एक्सपोजर मिलेगा, नई नई एक्टिविटीज़ से, मार्केट से आपको जो सीखने मिलेगा वो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, आपकी पूरी पर्सनालिटी को बदल देगा। नो मैटर आपने स्कूलिंग कहाँ से की, अगर आप इन कॉलेजेस में से अपने कॉलेज करते हो तो आपको इसका बहुत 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 ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर बीए से आपने किया या बीए करने की सोच रहे हो तो ये टॉप 15 कॉलेजेस के मैंने लिस्ट दी है, कोशिश कीजिए कि इनमें से आप करो, बहुत ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। आपको वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़िए, हमारी फैमिली के साथ, ताकि इस तरह के वीडियो और आप देख सको। और प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा किस तरह के वीडियो आप देखना चाहोगे। एक और बात, वो जो बेल आइकन है वो दबा दीजिए, क्योंकि मैं लाइव जाता हूँ यूजुअली आपके सवालों का जो जवाब देने के लिए, और अगर वो आइकन दबाया होगा तो आपको नोटिफिकेशन आएगा जब मैं लाइव जाऊँगा। ठीक है, अगले कुछ वीडियोस हम लोग इस तरह के बनाने वाले हैं, प्लीज़ उसको भी देखिए। हमारी बहुत बड़ी एक लिस्ट है जहाँ पे हमने बहुत सारे मतलब career in sociology, career in English वगैरह वगैरह बनाए हैं, तो प्लीज़ उसको भी प्लेलिस्ट को भी देख लीजिए। Thank you so much for always being with us, supporting us and encouraging us. Thanks a lot.